जनवरी और हम लोग आज डिस्कस करेंगे 9 जनवरी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स। दोस्तों अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मिलते हैं आपको डेली Current Affairs MCQ, साथ ही मिसलेनियस टॉपिक्स के डिस्कशन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डेली एमसीक्यू मंथन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, recently NSO has released the first advance estimate of GDP for the year 2020 and 21. What is the amount of contraction stated by NSO? 7.7%, 3.4%, 11.9% या फिर 6.5%। तो सही आंसर है इसका 7.7%। अभी हाल ही में एनएसओ के द्वारा रिपोर्ट पब्लिश किया गया है, उसमें बताया गया है कि हमारे जीडीपी की जो कॉन्ट्रैक्शन होगी वो करीब होगी 7.7%। तो इसलिए अभी ये न्यूज़ में था। ये जो है हमारा 7.7%, ये हमारे रियल जीडीपी की बात हो रही है। जहां तक की बात नॉमिनल जीडीपी की, जो ये हमारा कॉन्ट्रैक्शन होगा 4.2% का। एनएसओ जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑफिस है, ये हमारा आता है ministry of statistics and programme implementation के अंदर। इस मिनिस्ट्री के मिनिस्टर है हमारे इंदरजीत सिंह। ये जो ऑफिस है काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे कई सारे जो इंपॉर्टेंट एस्टिमेट्स हैं उनको कैलकुलेट करती है। जैसे हमारा आपने देखा जीडीपी कैलकुलेशन हो गया, साथ में हमारे कई सारे नेशनल लेवल पे कंजम्पशन, प्राइवेट कंजम्पशन, साथ में कैपिटल फॉर्मेशन, सेविंग्स हो गया, एस्टिमेट्स ऑफ कैपिटल स्टॉक्स हो गया, या फिर consumption of capital fix capital हो गया, ये सभी को, को ये को जो है यही ऑर्गेनाइजेशन कैलकुलेट करती है। और हमारे कुछ कुछ जो और अलग चीज़ को कैलकुलेट करती है वो है आईआईपी। आईआईपी भी जो है हमारा मंथली पब्लिश होता है। इसका फुल फॉर्म है index of industrial industrial production. और हमारा हो गया all India economic census. Next question is the Omkareshwar dam is on which of the following river. Omkareshwar बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर है? गोदावरी, नर्मदा, कृष्णा, कावेरी। तो सही आंसर है ये हमारा लोकेटेड है नर्मदा रिवर पे। तो अभी न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में अभी इसलिए आया क्योंकि Omkareshwar Dam पे भी हमारा वर्ल्ड का largest floating solar energy project establish किया जा रहा है। इसके बारे में आपने न्यूज़ में देखा ही होगा। तो ये हमारा कहाँ पे हो रहा है? तो ये हमारा हो रहा है खंडवा डिस्ट्रिक्ट में। खंडवा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। तो ये इसमें कुछ कुछ तीन चार फैक्ट्स हैं जो एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे हमारा ये Omkareshwar Dam कहाँ पे है? तो ये ये है हमारा नर्मदा पे। तो ये हमारा जो वर्ल्ड का largest floating solar energy project लग रहा है, ये हमारा लग रहा है Omkareshwar Dam पे। इसकी कैपेसिटी क्या है? तो 600 मेगावाट। ये हमारा फाइनेंस किया जाएगा इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन के द्वारा, साथ में वर्ल्ड बैंक और पावर ग्रिड के द्वारा। प्रोजेक्ट का जो है मेनली जो है 2022 तक तक ये ऑपरेशनल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pravashi Bhartiya Diwas is celebrated on 23 January, 15 January, 11 January या फिर 9 जनवरी। तो सही आंसर है ये हमारा सेलिब्रेट किया जाता है 9 जनवरी को। 9 जनवरी आज ही का दिन है जिसमें आज Pravashi Bhartiya Diwas को सेलिब्रेट किया जा रहा है। ये सिक्सटीन्थ एडिशन है हमारा Pravashi Bhartiya Diwas का। ये हमारा फर्स्ट चालू किया गया था 2003 में। ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा ये हमारा कंडक्ट किया जाता है।
ये एक काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है हमारे एनआरआईज भाई बंधुओं के लिए, ताकि वो इंडिया से हम जुड़े रह सकें और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को एनकैश कर सकें। इस साल का थीम क्या है? थीम है हमारा कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। याद करना भी आसान है क्योंकि इसमें आत्मनिर्भर लिखा हुआ लिखा हुआ है, इंक्लूडेड है, तो इसको याद भी करना आसान है। 9 जनवरी को सेलेक्ट ही क्यों किया गया था? 9 जनवरी को इसलिए सेलेक्ट किया गया था क्योंकि 1915 में हमारे गांधी जी, महात्मा गांधी जी अफ्रीका से इंडिया वापस आए थे। Let's move to next question. Next question is based on some committee. G Kishan Reddy committee हाल ही में जो अभी न्यूज में है, तो आपको बताना है किस से लिंक्ड है। First option is protect the language, culture and land of Ladakh and ensuring citizens participation in the UT's development on small scale industries. Third option is ongoing farmer protest. Fourth option is parliament construction. तो सही आंसर है इसका ए। ये हमारा जी किशन रेड्डी कमेटी है, बनाई गई है ताकि लद्दाख की जो लैंग्वेज, कल्चर और वहाँ के जो सिटीजन्स को पार्टिसिपेशन बढ़ाया जा सके। ये हमारे कौन हेड किया जाएगा? जी किशन रेड्डी। ये हमारे मिनिस्टर भी हैं। आपको इस बात का बारे में बता दें कि ये ऑलरेडी जो है हमारी जो national commission for S C S T है, इसने 2019 में रिकमेंड कर दिया था, गया दिया था कि लद्दाख को सिक्स शेड्यूल में इंक्लूड कर दिया जाए। तो इस कमेटी जो है इस पे भी विचार करेगी। कुछ कुछ जो स्टेट्स इसमें हमारे सिक्स शेड्यूल में इंक्लूडेड है उनको आप याद कर सकते हैं एक्रोनिम से A M T M. A M का हो गया असम, एम का हो गया मेघालय, टी का हो गया त्रिपुरा, एम से हो गया मिजोरम। ये चारों स्टेट जो हैं हमारे सिक्स सिक्स शेड्यूल में इंक्लूडेड हैं। सिक्स शेड्यूल में होने का फ़ायदा क्या होता है कि उनको कई सारे जो हैं एक्स्ट्रा पावर्स मिलते हैं, जैसे वो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट और काउंसिल को एस्टेब्लिश कर सकते हैं। Moving forward to next question. Next question है हमारा Merapi Volcano से। Merapi Volcano अभी हाल ही में इरप्ट हुआ था, आपको बताना है ये कहाँ पे स्थित है, इटली, जापान, इंडोनेशिया या फिर फिलीपींस। तो सही आंसर है ये हमारा लोकेटेड है इंडोनेशिया में। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा फोटो वहीं का है जहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि वोल्केनो इरप्ट हुआ था और कई सारे यहाँ पे क्लाउड्स बने हुए हैं। मेरापी जो है एक steep stratovolcano north of Java's capital Yogyakarta के पास में लोकेटेड है। एक और जो वोल्केनो हमारा इंडोनेशिया में लोकेटेड है उसका नाम है क्राकाटाओ। ये भी जो वोल्केनो है काफ़ी फेमस है क्योंकि ये हमेशा न्यूज़ में बना रहता है अपने इरप्शन के लिए। तो आपको क्या ध्यान में रखना है कि Merapi Volcano कहाँ पे है, तो ये हमारा इंडोनेशिया में है और साथ में हमारा क्राकाटाओ वोल्केनो भी, वो भी हमारा इंडोनेशिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले इंडोनेशिया के बारे में कुछ देखते हैं। इंडोनेशिया में आप मैप पे देखेंगे तो ये कई सारे आइलैंड से बना हुआ है। तो आपको ध्यान में रखना है कि कितने सारे इसमें आइलैंड्स मौजूद हैं। साथ में यहाँ के कैपिटल क्या है, कैपिटल है हमारा जकार्ता, करेंसी हमारे रुपया, प्राइम मिनिस्टर हमारे यहाँ, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं जोको विडोडो, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which minister has released India report on longitudinal ageing study of India wave one. किस मंत्री ने भारत के जो एल ए एस आई को रिपोर्ट को रिलीज किया है? Prime minister, home minister, health minister या फिर housing and urban affairs minister. तो सही आंसर है ये हमारा रिलीज किया गया है हेल्थ मिनिस्टर के द्वारा। तो हेल्थ मिनिस्टर हमारे कौन है? वो है हमारे धर्म हर्षवर्धन। हर्षवर्धन ने हाल ही में ये हमारा एल ए एस आई का जो रिपोर्ट पब्लिश किया गया है। ये जो आपका जो फुल फॉर्म है एल ए एस आई का, इसको आप ध्यान रखिएगा क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। एल ए एस आई जो है ये रिपोर्ट में पब्लिश कर, जितने हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं उनके बारे में पूरा अच्छे से इन्वेस्टिगेशन किया गया है, उनके हेल्थ, इकोनॉमिक और सोशल स्टेटस को डिटरमाइन ये, ये पूरा कैलकुलेट किया गया है, उसी पे ये रिपोर्ट पब्लिश किया गया है। ये हमारे जो हर्षवर्धन है वो हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which airline has become the first airline to use ultraviolet robots to clean and disinfect aircraft. तो सही आंसर है ये हमारा, इसका सही आंसर है B, India Air India air Express ने अभी हाल ही में अल्ट्रा वॉलेट रोबोट्स का इस्तेमाल किया है। इस फोटो में आप देख सकते हैं उसके कई लंबे लंबे से ये हाथ बनाए गए थे ताकि सीट्स के ऊपर भी, सीट्स के नीचे भी सभी जगह पे डिसइंफेक्ट किया जा सके। तो ऐसा कौन एयरलाइन बन गया है? तो ऐसा बन गया हमारा एयर इंडिया फर्स्ट बन गया जिसने रोबोटिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए एयरक्राफ्ट को डिसइंफेक्ट किया है। इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं क्योंकि स्पाइस जेट हमारा फर्स्ट बन गया था एयरलाइंस जिसमें बायोफ्यूल का इस्तेमाल किया था, और ये क्वेश्चन काफ़ी फेमस रहा था, कई सारे स्टेट पीसीएस और साथ में अलग अलग एग्जाम में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Khelo India Ice Hockey Tournament, ये जो है कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है? कारगिल, श्रीनगर, शिमला या फिर चंबा। तो सही आंसर है ये हमारा ऑर्गेनाइज किया गया कारगिल में। कारगिल में हमारा Khelo India Ice Hockey Tournament हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया। ये हमारा क्या गया था, किया गया था चिटकन कारगिल में। ये इसमें जो पहली बार चिटकन की महिलाएं भी इसमें पार्टिसिपेट करी थी, तो ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, इसको आप ध्यान में रखिएगा। लद्दाख की जो अगर आप मैप पे देखेंगे तो लद्दाख के ईस्ट में हमारा पड़ता है तिब्बत ऑटोनोमस रीजन, हमारे वेस्ट में जम्मू एंड कश्मीर, नॉर्थ में है चाइना, साउथ में हमारा हिमाचल प्रदेश। लद्दाख जो है हमारा बनाया गया था यूटी, एज ए यूटी बनाया गया था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को बनाया गया था। और यहाँ के हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर है श्री राधा कृष्ण माथुर। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है India seventy first year test the journey to triumph in Australia, ये बुक अभी हाल ही में रिलीज की गई है।
आपको बताना है इसके ऑथर कौन है। तो सही आंसर है इसका, इसके इन, इस बुक के ऑथर है आर कौशिक। ये बुक जो है अभी हाल ही में रवि शास्त्री के द्वारा लॉन्च किया गया था और इस बुक का बुक का नाम है India seventy first test the journey to triumph in Australia. ये लिखी किसके द्वारा गई है? तो हमारे आर कौशिक के द्वारा लिखी गई है, तो आप इस बात का ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है Kishan Kalyan Mission Yojana, ये जो है कौन से स्टेट ने लॉन्च किया है? हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार। तो सही आंसर है इसका, ये हमारा लॉन्च किया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा। इसमें जो है किसानों की इनकम को डबल करने की बात कही गई है। इसमें बोला गया है कि ये कैंपेन तीन महीने तीन वीक के लिए चलेगा, जिसमें कि सारे पचहत्तर जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं यूपी के, सारे पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट में कैंप ऑर्गेनाइज किया जाएगा ताकि हम लोग जो है किसानों की इनकम को डबल करने के लिए काम कर सकें। ये हमारा लॉन्च कहाँ पे किया गया? लॉन्च किया गया हमारा Sarojini Nagar development block of Lucknow. ये भी कई बार एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो इसका आप लोकेशन भी ध्यान रखिएगा। और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं हम लोग देखते हैं यूपी के बारे में। यूपी की कैपिटल हमारी लखनऊ। यूपी हमारा इंडिया के फर्स्ट में पॉपुलेशन नंबर पे आता है और highest number of Lok Sabha seats यहीं पे है यूपी में, पूरे इंडिया में। ये हमारा बना था उन्नीस छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। यहाँ के फर्स्ट चीफ मिनिस्टर है जीबी पंत। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, इसलिए आप इस बात का ध्यान रखेंगे। गवर्नर फर्स्ट थी हमारी सरोजनी नायडू और ये है हमारा उत्तर प्रदेश करीब नौ स्टेट से बॉर्डर करता है। यूपी में जो अभी हाल ही में यहाँ पे जो है करीब 80 सीट है लोकसभा की और राज्यसभा की इकतीस सीट है, जो कि पूरे इंडिया में किसी स्टेट के द्वारा मैक्सिमम है। और यहाँ पे जो लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल की जो कैपेसिटी है वो भी इंडिया में हाईएस्ट है। यूपी में हमारा काशी विश्वनाथ टेम्पल मौजूद है, ये आपको पता ही होगा। ये बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। इलाहाबाद में हमारा जो है कुंभ मेला लगता है, ये भी आपको पता होगा। और कहाँ पे तीन तीन जगह पे कुंभ मेला लगते हैं, वो वो आपको वो लगते हैं हमारे हरिद्वार, नासिक, उज्जैन में। महाकुंभ जो है हमारा बारह साल में लगता है और अर्धकुंभ छः साल में लगता है। अर्धकुंभ की लोकेशन है हमारे इलाहाबाद और हरिद्वार। उत्तर प्रदेश को हम लोग sugar cane bowl of India भी बोलते हैं। बनारसी साड़ी भी काफ़ी फेमस है यहाँ की। मुरादाबाद को हम लोग बोलते हैं ब्रास हैंडीक्राफ्ट के लिए फेमस है, इसको पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है। फिरोजाबाद जो हमारा यूपी में डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा ग्लास इंडस्ट्रीज के लिए काफ़ी पॉपुलर है। यूपी में कुछ जो तीन टाइगर रिजर्व है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Lakhimpur tiger reserve, Pilibhit tiger reserve और अमनगढ़ टाइगर रिजर्व, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इसी के साथ आज हमारा डेली एमसीक्यू कार्यक्रम समाप्त होता है। आशा करता है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कृपया करके लाइक, शेयर, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए फिर कल मिलते हैं डेली एमसीक्यू के साथ। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।